हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो एल्जीर स्टडी एल्जीर स्टडी में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज का कलास शुरूस करने से पहले आपको बता दे कि आपने इस से पिछला कलास नहीं देखा है ठीक है अनुबाद फार्ट वन का जो कलास था यदि आपने अभी तक उस व्यूरियो को नहीं देखा है तो एक वार जरूर देख लेंगे क्योंकि अनुबाद से लेटर जितना भी बेसिक बात है ठीक है जो भी बेसिक चीजे थी हम लोगों ने वहां पे किलियर करने का प्रियास किया है चाहे वह आपका पुरूस हो पुरूस में तीन प्रकार से सभी प्रकार को हम लोगों ने पाठ फश्ट में देखने का काम किया है ठीक है और साथी साथ सभी लकार में धातू का रूप किस प्रकार से चलेगा ठीक है धातू रूप भी हम लोगों ने उसमें क्या किया है पुट करके देखने का काम क्या है जिसको समझने के बाद संस् तो जब तक आप चोटी वाक के को किस परकार से अनुबाद किया जाता है नहीं देखेंगे तो आप बड़े प्याक क्या हो जाएगा थोरा सा आपको परिशानी जहलना पड़ेगा इसलिए आप उस वीडियो के वार जरूर से जरूर क्या करेंगे देख लेंगे और चलिए श सभी सुतर हम लोग देख लेंगे उसके वाद हम लोगों को किसी परकार की कोई दियोरी की जरूरत नहीं पड़ेगी शिर्फ और सिर्फ जरूरत पड़ेगी तो प्रैक्टिस के थीक है उसके लिए हमलोग क्या करेंगे अगले कलास में एकदम बड़े-बड़े वाक्यों क को लेकर के आएंगे जो आपके एक्जाम में पूछे जाते हो एसे वाक्यों को लेकर के आएंगे और साथि Shortly that कर आपको प्रैक्टिस कर वाने का काम करेंगे वह सब्सक्राइब चहुँब हैं तो एक विद्रेंगे की सब्सक्राइबे सब्सक्राइब होगा टिक सब्सक्राइब यह ज़िए अपको पत पर रहा इस बहुत बहुत hem जो एक बार आप यदि राम सब्द को देख लेते हैं तो क्या होगा वह भी आपका किलियर हो जाएगा और आगे जब वाक्यों को क्या करेंगे संस्क्रित में अनुबाद करेंगे तो वहां आपका और बेहतर तरीके से समझ में आएगा ठीक है तो चलिए यहां पर देखते है पर्थम में आप मानले करता दूसरे में कर्म तिसरे में करन इसी परकार चे क्या होगा यह संबोधन तक जाएगा ठीक है और इस साथ आपका वचन दे दिया गया है वचन आपको पता ही है एक के लिए एक वचन दूर के लिए दूरी वचन और दूसरे अधिक जब किसी भी चीज का प्रियोग होगा तो उसमें क्या होगा बहु वचन हो जाएगा ठीक है तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है पिछले वीडियो में भी हमने बताने का काम किया था ठीक है अब देखिए राम सब्द का पर्थम विवक्ति में एक वचन दूरी वचन और बहु वचन के में क्या हो गया रामा दूरी वचन के लिए क्या हो गया रामो और बहु वचन के लिए क्या हो गया रामा किसी भी वाक्य में यह दि आपको दिखे कि एक बालक ने ठीक है तो उसके लिए क्या हो जाएगा बालका राम से यहां पर रामा हुआ है तो वहां पर बालक से क्या ह को बन जाएगां कि बहुत सारे के लिए जैने जब हम जाएगे कि लर्कों ने घीक है तो लर्कों के लिए क्या हो जाएग आ बालगा क्या हो जाएगा क्या बालका है यह Запils बीवकति देख लिए जो रामका सब रूप इस पर नाम को तो रामो और बहुत सारे रामो का जब बात होगा रामो का बात होगा तो क्या हो जाएगा रामान हो जाएगा उसी प्रकार से एक बालक के लिए बात होगा तो बालको और बहुत सारे बालक का बात होगा तो बालकान क्या हो जाएगा बालकान हो जाएगा तिर्टिया विवक्ति में देखते हैं तिर्टिया विवक्ति में यहां राम का जो सब रूप है वो इस परकार से चलता है एक बचन में रामेन दूई बचन में रामा भ्याम और बहु बचन में रामो क्या हो जाएगा रामो अब देखिए यहां पर राम से तो यहीं पर यह दी रहाता कि बालक से तो क्या हो जाता बालकेन बालक से यानि किसी भी चीज़े से जिसे कलम से तो कलमेन बालक से तो बालकेन ठीक है फिर रहेगा कि दो कलम से तो कलमा भ्यान क्या हो जाएगा कलमा भ्याम दो बालक से तो बालका भ्याम आपको सब्द पूट करना है आपके सामने जब आपको देखते ही पता चल जाएगा कि कलम से यानि कि यह जो है यह तिर्तिया भीवक्ति का सब्द है तो दुई बचन का जो यहां पर दुरूप चलता है वह पर योग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि तिर्तिया भीवक्ति का बहु बचन लगेगा ठीक है तो बहु बचन लगेगा तो क्या हम लोग करेंगे तिर्तिया भीवक्ति का बहु बचन परयोग करेंगे यहां पर देखेंगे राम से राम हो जाता है तो कलम से क्या हो जाएगा कलम हो जा पड़का उसमें आपको सभी सभ दूप असानी से मिल जाएंगे तो एक बार आप लोग उस सभी सभ दूप को क्या कीज़ेगा देख लिजेगा ठीक है तो चतुर्थी भक्ति में फिलाल देखिए एक वचन के लिए राम के लिए चातर के लिए राता तो यहाँ पर क्या होता चातरा आए लर्का के लिए तो लर्का का क्या हो जाता लर्का का आपको पता ही क्या होता है बालक होता है तो बालका आए आपको देखिए प्रेशान ही नहीं होगा ठीक है आप थुरा सा कंसंट्रेट होके एक वार देख लेंगे इसको और साथी साथ जो भी सब दूरूप लोकतन से North promotion विवक्ति का एक कबर मथादान करन से लेकिना पनच मी विवक्ति में आपादान से हो तो यहां पर प्रयोग में भड़ा ao國家 करन से orण किसी भी बिवक्ति हो तरुहां पर आपादान में रहा होते हैं तो द०ा करन से किने विश्य कय faith में क्या होता है पंचमी विवक्ति लगती है और वहां पर इस पंचमी विवक्ति का क्या होगा सुत्राप का लगेगा जैसे ब्रिक्च से पत्ते गिरते हैं तो ब्रिक्च से तो ब्रिक्षात यहां राम से तो रामात राम से रामात तो ब्रिक्च से तो क्या हो जाएगा ब्र और बाके दूऐ बचन के लिए रामयो पने कि लिए उसके लिए इसी पेटर्ण का, पर्योग करेंगे डारी Mat endings में क्या हो जाता है राम तो कय कम ळो स्ब्रीन में क्लीए करेंगे रामयो और बहु बचन कि लिए सबसे अच्छा है कि इस दो छात्र में अच्छा गुन है और वहातर है? तो कभीयों में क्वीशु है। कभीयों में कभीयों में क места को जाए नो कम छेके सतो ना कम एक कभीयों में कालिदास स्रेश्ट अपया है। कभीयों में काली दास रेस्ट है, तो कभी सु काली दास रेस्ट है, कभी सु कहां से हुआ, यहीं से हुआ, ठीक है, सिंपल सा याद रखना है, यहां पे देखें, यहां पे एक राम उदाहरन की तोर पर दिया गया, यहां पर कुछ भी रखा जा सकता है, यहां पर कभी रखा तो यह नहीं कि सिर्फ यह राम के लिए फीट होगा और भी बाकि इस से लेटर जो भी आकारांत सब्दाएंगे वो सभी के सभी क्या होंगे इसी पैटरंड पर चलेंगे ठीक है तो सब्दमी विवक्ति में आपने देखा कि रामे रामयो रामे सू और संबोधन संबोधन में एक वेक्ति के लिए हे रामा दुए वेक्ति के लिए हे रामो और बहुत सारे वेक्तियों के लिए क्या हो जाएगा हे रामा क्या हो जाएगा हे रामा ठीक है और यहां पे नोट में हमने आपको लिख भी दिया कि बालक आधी उकारांत यहां पे लिखा गया यह क्या होगा अकारांत होगा और हो जाएगा यहां पर ठीक है अकारांत सब्दों के रूप भी क्या होगे इसी परकार से चलेंगे ठीक है यहां पर हमने क्या किया है दोस्तो राम सब्द रूप देख लिया है और उमीद करते हैं कि आप इस पैटर्ण को समझे होंगे ठीक है किस परकार से परतेक बिभक्ति में परतेक वचन के लिए क्या होता है अलग-अलग रूप से रामसब्द का प्रियोग किया जाता है और इसी परकार से जब आपके एकजाम में जो आपके पूछे जाएंगे उसमें भी आप देखेंगे कि किस परकार का क्या होता है बिभक्ति उसमें फीट सबधा और ये क्या है स्ट्रेलिंग सबद एक बार क्या करेंगे हम बोग पढ़ लेंगे यहाँ पर देखिए एक बार हम आपको पढ़कर बटा भी देते हैं ठीक है तो लत्तासब्द का बिव्क्ति Egyptian की लिए लता लते लता दोतिया भी वक्ति में लताम लते लता तीरतिया भी वक्ति के लिए लताया लता भ्याम लता भी चातुरतिया भी वक्ति के लिए लताये लताभ्याम लताभ्या लताया लताभ्याम लताभ्या सस्टी भी वक्ति के लिए फिर क्या हो जाएगा लताया लता नाम इसके आप देखी सकते हैं है यह लता हे लते लता ये भी भाउत हद तक क्या है ड्रामसबd के पैटरण पर है लेकिन थोरा वह चिंज रहें चुकि यह क्या है इक रहें इसको भी देख लेंगे और यहां पर देखिए इससे आपका कन्यासब्द हो कला आग्या सुथा हो धर् आधा हो बांकि जो भी सब इतना आपने यहां पे देखा उसी के पेटर्न पे चलेगा ठीक है अब पेटर्न यहां पे कितना वार हम बताए आप लोग क्या करेंगे इसको देख लेंगे आपके गैड में भी बहुत तारी दिये गए ठीक है वहां देख लेंगे या फिर कोई आपके पास संस्कीर्ट का बुक हो देख लेंगे ठीक है और साथी साथ इसका पीडिया भी हम आप लोगों को प्लाद कर देंगे तो आप वहां से भी जेख सकते ठीक है चलिए अब हम लोग क्या करते हैं में चीज पे चलते हैं यह तो हमारा बेसिक था कि यह हम जानने के अब देखिए यहां पे हम लोग क्या करेंगे कारक के बम विवक्ति सूत्र देखेंगे इसी सूत्र के अधार पे आगे हम लोग क्या करेंगे अनुबाद बनाएंगे ठीक है और यहां पे उदाहरन के साथ आपको दिखाने का पडियास करें ताकि आप क्या करें चीजों को समझ पाए ठीक से यहां पर पहला जो है लिखा गया है यहां पर कि उक्त कर्मनी पर्थमा ठीक है उक्त कर्मनी पर्थमा का मतलब यह हुआ कि जब कोई वाक के कर्म वाचका हो किसका कर्म वाचका ठीक है और उसमें कर्म की परधानता हो तो कर्म कारक में क्या होता है पर्थमा रामेन चंद्रह द्रिस जाते, यानि कि राम ने क्या क्या, राम ने चांद देखा, इसमें देखिए, राम ने क्या देखा, तो चांद देखा, यहाँ पे चांद क्या हो जाते है, पर्धान सब्ध हो जाता है, और यहाँ पर राम तो हो गया आपका करता, और देखना क्या हो किर्थ वाच्च का हो तथा करता की पर्धानता होने पर करता में क्या होता है पर्थमा विवक्ति लगाई जाती है तो करता में जो पर्थमा विवक्ति लगाई जाए कब जब उस वाच्च में क्या होगा करता की पर्धानता होगा तो जैसे में यहां आप देखिए जैसे में कि राम चंद्रम पस्यति राम चंद्रम पस्यति राम चंद देखता है क्या करता है चांद देखता है तो कौन चंद देखता है राम राम यहां पर क्या है परधान है तो राम में क्या हो जाएगा पर्थमा विवक्ति लगेगा और राम में पर्थमा विवक्ति चुकि राम य कि यहां पर दिया गया है फल मिखा दामी तो में खते हुआ वाल ब्हुत कौन खता है मैं मैं घाने का कारिट कर रहा है यहां प्रधान है कि युद्ANNA कर्थमा विवक्ति का एक वचन का ग zitten मतलब आप पढ़ेंगे तो उस में आपको Uhum आवाम वयम येवाला क्या होगा पूरा पैटर्न आपको देखने को मिलेगा वह भी आप लोग को क्या करना अगर साथ ही साथ एक और सब्द रोप आता है यूसमद क्या था है यूसमद जी से तो वह भी क्या करना है और उपने गयेड तो आas मद आगे से क्या होता है वयम होता है लेकिन और उससे आगे का जो भी है वो तो हमने अभी नहीं बता है वो जब आप पूरा सब रूप देखेंगे तो आपको पता चलेगा ठीक है तो इसलिए क्या करेंगे आप लोग असमद और युजुमद का भी एक बार जिरूर देख लेंगे अब हैं शेλिए तो आपको पताई है और उसमें दितिया व्यवक्ति करढकाते है और किया व्यक्ते क्या होता है दूतिया व्यवक्तिका पत्यव裡ीग को बियाजाता है तो जैस्के खता शेया whereby दाते मोहार hon vita मदूरं बदति मोहन बोलता है है छुष कोता है विकल नि'tर इसको चौन सब निकिकर गाल रहे हैं मदूरम उसके बोल ने का जो सहली है उसको क्या कर रहे है दरसार है उसका विष्यस्था निनEC एक है किरिय मदूर बो कि राम से क्या हो जाता था रामम रामो रामान हो जाता था एक बचन के लिए रामम दूई बचन के लिए रामो बख बचन के लिए रामान हो जाता था तो उसी परकार से चुकि यहां पर मोहन सिंगल है तो क्या होगा दूतिया विवक्ति का एक बचन लगेगा इसमें और क्य सूतिर Sizane डीरे दीरे चलता है तो वह चलता है यह तो कारिज हो गया और कारी ऌदरिक जो चलननल wrinkles कर रहा हैसे कर रहा है और क्लिभी दीरखरि셔야 वह थた। क्या हो गया तो एस इसका एक सूत्री है किरिया भिसेशन से być जैसे में लिखा हुआ है कि राम पुस्तकम पठती, यानि कि राम पुस्तक पढ़ता है, तो राम तो हो गया करता आपको पता ही है, ठीक है, और पठती क्या हो गया, किरिया हो गया, बीच में जो बच गया पुस्तक वो क्या है, कर्म है, तो कर्म में यहां पर बताया जा रहा कर्म में दूतिया भीवक्ति लगाई जाती है तो किताब का होता है क्या होता है पुस्तक होता है और इसमें दूतिया भीवक्ति लगए तो क्या हो जागा पुस्तकम हो जाएगा राम से रामम हो जाता था तो यहां पर पुस्तक से क्या हो जाएगा पुस्तकम अब आगे किडिया घंढि पकेवल देखे बरकार पांच आत्य़ा किरिया का लगातार होने तथा फल की प्राप्ति ना होने पर क्या होता है काल वाचक और मार्ग वाचक सब्दों में दूतिया भ्यवक्ति लगाई जाती है तो यहां पर देखिए जैसे में उदाहरन में दिया गया है कि सह मासम व्याकरनम अधिते वह महिनों से क्या कर रहा है व्याकरन पर रहा है, व्याकरन का अध्यन करा महिनों से, अब कब तक खतम होगा उसका कोई अता पता नहीं, ठीक है, तो कार्ज क्या कर, कार्ज लगातार हो रहा है, लेकिन उसका किसी भी परकार का फल परापती नहीं हो रहा है, ठीक है, तो सह मासम व्याकरन मधिते, यानि क वह महिनों से व्याकरन पढ़ रहा है इसमें जो ये कालवाचक सब्द है कालवाचक सब्द कौन हुआ महिना कालवाचक सब्द है न जी समय वता रहा है न तो महिना जो कालवाचक सब्द है उसमें क्या हो जाएगा दुतिया विवक्ति लग जाएगा तो मास महिना का क्या होत यह नदी कोशो क्या है यह नदी कोशो कुटीला यानि कि क्या है तेड़ी है कोशो अब कितना कोश तक तेड़ी है कुछ अता पता नहीं है यह नदी कोशो कुटील है यानि कि तेड़ी है ठीक है तो यहां पर कोश सब्द क्या है कोश सब्द जो है दोस्तो वह है मार्ग तो इस मारग वाचक सब्द में यहां पर क्या होगा दूतिया विवक्ति लगेगा तो को से क्या हो जाएगा को सम हो जाएगा चौन नमर में आप देखिए चौन नमर में यहां पर करने तिर्तिया क्या है करने तिर्तिया करने तिर्तिया में करन कारक में तिर्तिया विवक्ति तो हमने आपको बताया था कि सभी काडग को आप लोग चिन के साथ जयाद कर लीजे ताकि आपको क्या होगा, आगे जब हम लोग पर्योग करेंगे तो आपको हहाँ पर समझ में आएगा जिन्हों ने पढ़ा होगा उनको याद होगा करन काड़क का जो चिन होता है क्या होता है वो यह होता है यानि कि करता ने कर्म को करन से तो यह देखिए काड़क आठ जो होते हो उसमें से दो बार से आता है एक करन से और एक होता है अपादान से ठीक है अपादान से अलग है और करन वाला से अलग है तो यहां पर बताया ज प्रियोग किसी भी चीज को साथ लेकर करते हैं तो कलम से लिखता है इस परकार के वाकिर के लिए करन से होगा और जब बिछडने का बोध होगा किसी भी बाक्त से तो उससे का मतलब क्या होगा अपादान वाला से तो यहां पर कहा जा रहा है कि करन कारक में तिर्थ्याभ्यवक्ति लगाई जाती है यहां पर उधारन है यहां पर उधारन दिया गया है कि सह कलमेन पत्रम लिखती यानि क मारा तो बान से बान साथ में ही था तो बान से तो हो जाएगा क्या हो जाएगा बानेन हो जाएगा वहाँ पर ठीक है यहाँ पर कलम है तो कलमेन इसी परकार से बांकी जो ही आप आएगा तो आप क्या करेंगे तिर्थिया भी वक्ति लगाएंगे ठीक है साथ नमर में यहाँ इसकारज को करने में सबसे अधिक साहयक को ना को यहां पर लग रहा है बान लग जाए भाई बान नहीं रहेगें 되면 कि मरणा जाता है ठीक है तो बान में क्या होगा तिर्थीया व्याज़ान फीरण hm यहां प्लत्र लिखति कलम यहां प्सके लिखने में सबसे अधिक साहएता कोण पर्दान कर रहा है कलम कर mistakes कलम के बीना पत्र लिखा जा सकता था नहीं तो यहाँ पे आपका लिखाई हुआ है कि किरिया की सिद्धी में जो सबसे अधिक सहायक हो जो सबसे अधिक सहायक हो उसमें क्या होता है तिर्थियाविवक्ति लगाई जाती है तो यहाँ पे पत्र लिखने में कलम सबसे अधिक सहायक है तो कलम में क्या लगए तिर्थिया विवक्ति और कलम से वो बन गया कलमें जैसे राम से बन जाता था रामें ठीक है अब देखे आठ नमर में देखे आठ में यहाँ पे है कि अपवर्ग तिर्थिया अपवर्ग तिर्थिया में आप यहां पे देखे कि किरिया की सिध्धी या फल की प्राप्ति को अपवर्ग कहते हैं और वैसे इस्थिती में काल वाचक और मार्ग वाचक सब्दों में तिर्थिया विवक्ति लगाई जाती हैं किरिया की सिध्धी या फलकी प्राप्ति को अपवर्द कहते हैं और वैसी इस्थिती में क्या करते हैं काल वाचक और मार्ग वाचक सब्दों में तिर्थ्याभिवक्ति लगाई जाती है जैसे देखिए राम मासिन व्याकर्णम अपठत इस अपठत को देख के आपके राम अपठन ठीक है इस परकार से क्या चलता था उसका पैठन चलता था तो अपठत आया ने कि भूत काल यहां पर इसका मतलब यह हुआ कि राम ने एक मास में व्याकरण पढ़ लिया क्या किया कारिश सिध्ध कर लिया व्याकरण पढ़ लिया ठीक है तो कारिश सिध्धी और फल के प्राप्ति के सन्योग में यहाँ पे क्या होगा काल वाचक और मार्ग वाचक सब्दों में चुकि तिर्तिया विवक्ति लगेगा तो यहाँ पे देखे कि रमेश मासेन एक मास में चुकि पढ़ लिया है पढ़ लिया है न जी कुटिला अस्ति यह नदी जो है वो कोसवर कुटिला है मात्र कोसवर उसके बाद क्या है फिर उसके बाद सीधा भी हो सकता है लेकिन इससे पहले भी हम लोग एक देखे थे जिसमें दूतिया विवक्त लगता था वहां पे था कि कोसो कुछ पता नहीं चल रहा है ठीक है लेक कि नौ नमर में है कि ये नांग विकार ये नांग विकार फे आप कुश्चन पलट के देख लिजे कोई भी साल ऐसा आपको नहीं मिलेगा जिसमें क्या हो ये नांग विकार पे आपको अनुवाद नहीं पूछाओ ठीक है तो इसको आप लोग एकदम भीवियाई करके रट या पिर पैर से क्या है लंग्रा है आंक्से क्या है अंधा है या फिर कान से वधीर है वही ठीक है तो शरीर के जिस एंग में विकार होगा यानी कि जिस एंग mniej विकलंग रहेगा उस अंग में क्या लग जाएगा तिर्तिया भीवक्ति लगेगा जब आप उदाहरन यहां पर देखेंगे तो आपको पूरा फ्रेस हो जाएगा कि आखिर हम कहना यहां पर क्या चा रहे है ठीक है तो देखें यहां पर लिखा गया है जैसे में कि राम पादेन खंज राम जो है वह पाउं से लंगड़ा है किस चीज से लंगड़ा है पाउं से उस पाउं में क्या लग जाएगा पाउं में लग जाएगा तिर्तिया भीवक्ति पाउं का संस्कीत में होता है पाद क्या होता है पाद तो पाद से क्या हो जाएगा पादेन पादेन बन जाएग तो राम पादेन यानि कि राम पाउं से और खंजका हो गया लंगरा आस्ति मतलो है राम पैर से लंगरा है इसका बहुत सारा उदाहरान हो सकता है जैसे कि आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि रमेश क्या है कान से बहीर है कान से बहीर है जैसे बोलते हैं कि फलाना कान से बहीर है त तो रमेश का क्या हो जाएगा, रमेश का होगा, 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 इस प्रकार्शम लोग लिखेंगे, आगे देखें यहाँ पे 10 नमर में, 10 नमर में है कि प्रकिर्ती, प्रकिर्ती मतलब स्वभाव, अपना स्वभाव ठीक है, जो बताता है लोग, तो स्वभाव, जाती, आकिर्ती, गोत्र नाम आधी बतलाने के योग में तिर्तिया विवक् ये आपको याद रखनाय है, अब देखिए, 12 नमर में चलते हैं, लोग 12 नमर में देखते हैं, बारा में हैं कि साहर्थ तिर्तिया, यानि कि सह अर्ठात साथ के योग में और पर्धान अर्थात गौन करता, ठीक है। अर्थात जिसके साथ परधान करता हो, उसमें तिर्थया भिफक्ति लगाई जाती। इतना यह आपको समझ में नहीं आ रहा हो, तो बहुत ज्यदा टेंसन लेने का बात नहीं है। सह के परयोग में, साथ, जब किसी के भी साथ का बात होगा, तो उसमें क्या लगा जाएगा, जिसके साथ हम रहेंगे, ठीक है, जिसके साथ रहेंगे, उसमें क्या होगा, तिर्थिया भी वक्ति लगेगा, यहां पर उदाहरण दिया गया है, कि सह, मया सह, तत्र पठती, वह म साथ पढ़ता है मेरे साथ पढ़ता है जिसके साथ रहेगा उसमें क्या होगा तिर्तिया भीवक्ति लगए तो मेरे साथ पढ़ता है तो मेरे में क्या हो गया तिर्तिया भीवक्ति लग गया यहां पे ठीक है अब आप यहां पर बुलिएगा कि सर यहां पे तो मया लिखा हु उसको आप लोग असमद वाला को भी एक बार जरूट देख लेंगे ठीक है यहां पर फिर अगला भी देखे दिया गया है अगला उदारन है कि पिता पुत्रेन सह गिरहम गचती यानि कि पिता पूत्र के साथ घर जाते हैं क्या करते हैं पिता पूत्र के साथ घर जाते हैं त क्या होगा नहीं होगा तो उसके लीगे जिस्ता शाटो देख लीजेए क्的 cm2 को अधन्य रहे। आप अब एक दिखिए 12 नमर में यहां पर समादाने चतूरती जिसे कोई चीज देखर पुलन्ह न जाये तो जिसले जई तो जिसले बीज जाये उसमें चतूरत備 भी वक्ति लगाई जाती है जैसे देखिए आप किसी को भी कोई चीज दे करके पुनाह नहीं उससे लेते हैं ठीक है नहीं लेने का एक्षा रखते हैं तो आपने जिसको दिया है उसमें क्या हो जाएगा चतूर्ति भी वक्ति लग जाएगा क्या लग जाएगा चतूर्ति भी व ढान दे करके डिसको कोई भी चीज दे करके आप नहीं और वफडाई में क्या हो गया भीपड को वस्तर देता है आजए देखे यहां पर एक ओडुदार है कि राम द्रेद्राई अन्नम्त दाती राम जो है वो दरिद्र को अन देता है क्या करता है अन देता है ठीक है तो अन दे करके फिर तो लेगा नहीं उससे लेगा दरिद्र को आप एक वार अन देर हैं तो उससे फिर द्वारा लेजेगा नहीं तो जिसको आप देर हैं उसमें क्या होगा चतूर्थी विवक्ति लगेगा तो दरिद्र से क्या हो जाएगा दरिद्राई जिसे राम से हो जाता था राम आई ठीक है तो दरिद्र से दरिद्राई तो राम दरिद्राई अन्नम ददाती राम दरिद्र को अन देते हैं ठीक है आगे देखें 13 numer में यहां पर है कि दान आर्थ चतूरथी, दान के आर्थ में चतूरथी औस पस्ति ए, जिसे कोई वस्तु दान के रूप में दी जाए, उसमें चतूरथी विवक्ति लगाई जाती है. जिसे कोई वस्तु दान के रूप में दी जाए उसमें चतूर्थी विवक्ति यानि कि जिसको आप दे रहे हैं उसमें चतूर्थी विवक्ति लगेगा ठीक है जिसे यहाँ पे लिखा है कि राजा जनेव्या धनम ददाती राजा जो है वो जनता को क्या कर रहे हैं धन देते ह को जिसको दे रहें उसमें चतुर्ति विवक्ति तो ृट तो राम का क्या होता था राम का हो जआता सारा मभ Miles द्वॉट में और बहु वचन में वही चीज का हो जाता सा लाम इंग्या यहांबर हो गहां हू जन्न है जनैभ्या ठीक पर क्या है बहु बचन को तो हम लों क्या कर तो उसमें रामाई लगाते आ गर देखें गिकी रहां यहां पर अधिया गया हैं ङाएकि पर अधर को इसा गाइगा घा भाय की लितीयागा ते आहिक रूस हुआ इस vorbei ठीक Ép वछन ध्ति का एक वचन लगेगा ठीक है तो यहां पर देखे वह कला तो यहां आ तो ब्रामहन से ब्रहषापनाय को wybpert लक्षने, यानि कि जब किसी विशेष चिन से किसी को जाना या पहचाना जाए, तो उस विशेष चिन वाचक सब्दों में तिर्तिया विवक्ति लगाई जाती है, देखिए, जब किसी विशेष चिन से किसी को पहचानेंगे या फिर जानते हैं, ठीक है, तो उस विशेष च पटीदो रहा है तो जेटा में क्या हो गया यहां पे तिर्थिय भिक्ति लग गया ठीक अब देखे आगे एक और उद्रारण यहां पर dalam पोर Son वह पुस्तकेन छात्र परतित होता है क्या होता है वह पुस्तक से छात्र परतित होता है तो पुस्तक से होता है किस चीज से उसको हम किस परकार से पहचाने वह पुस्तक देखे उसको उसके बाद ही हमको पता चला कि वह छात्र है तो जिस चीज से किसी का पहचान हो उस चीज तो इसको भी गौर्टर से देखेंगे जिसे नम्ह अर्थात नमस्कार किया जाए उसमें चैतुर्थिविवक्ति लगाया uh जिसे नमस्कार किया जाए उसमें चैतूर्थिविवक्ति लगाया जाती है जिसे आप बोलते है लम है ग diferentes को एक आप गने भगान को परनाम कर Use और नमसकार कर रहे है उधारन में यहां पे रिया भी गया है कि देवाइनामी ८िलेगासर और लेवा यहां पर सिवाइ खिगाए के हम पहले हो देखें कर किसी उसके अनुसार कि यहां पर हो गया 건데 तो हनुमते होता है थिक है लेकिन मैन रूप से आपको क्या करना है याद रखना है राम को हीजा राम से मेकसिमम बन जाते हैं लेकिन कभी कर वहार एकाद आ गया तो आप क्या करेंगे य Advisor कर लेेते हैं ॵहार को उसमें लगेगा विक्ति में लगेगा है जैसे यहां पर देखिए कि वालक आए मोध्गम रोचते बालक को क्या होता है मोधा आफा है तो बालग में लगा है चतूर्ती-art बी वक्ति-에서는 print is क्या हो जाता है राम आए ठीक है हो जाता है ना उसी परकार से दूसरा भी उदार नहीं ब्राम्हन आए मधूरम रोचते ब्राम्हन को क्या होता है मधूर अच्छा लगता है तो ब्राम्हन से यहां पर क्या हो गया ब्राम्हन आए क्यों हो गया क्योंकि इसमें चतुर्ति भी अफ्परी धातुके योग में जिस्क्षटू की इक्षा की जाए अश्प्री मतलब होता है चाहना आपके अंदर किसी ही चीज़ का इक्षाउत्पन हुआ उसका मतलब ही है है合ब अफ्री को संस्कृत में किया कितेience है तो अश्प्री धात्तू के योग में जिस वस्थि की इक्षा किते है उसमें चतूर्थी थार्व्य वक्ति के कारण उसी परकारसे आगे 18 नमर इंगा की धारे रुत मर्ना तारी धातु के योग में जो करद देता है अम लोग देखें मजाक मजाक में गाउगवर में कहते हिए कि कितना जिन से हमारा 50 रुपय धार्व हुआ यहां टो कर्द देता है उसमें चतूर्धी जाती जो करता है उसमें चतूर्थ भीवक्ति लगाई जाती है जह से यहां पर देखे कि मोहन है 1-5 म sha राम का किसका राम का ठीक है राम का सतम यानि की एक सो रुपे कानी यानि की रुपईया धारता है रखा हुआ है ठीक है तो किसका रखा हुआ है राम का रखा हुआ है तो जो इसका मतलब राम ने कर्ज दिया है ठीक है तो कर्ज देने वाले में क्या होता है चतुरती विवक् क्या होगा पूर्ण रूप से कंप्लिटी हो जाना चाहिए और जिसका नहीं होगा उसका तो क्या ही कह सकते हैं एक बार पूर्ण उसको देखना होगा लेकिन मेक्सिमम चांस रहेगा कि जब आप प्रैक्टिस वाला सेशन करेंगे देखे एक आपने यहाँ पे देख लिया सुतर के नुसार और इसी पर यह दी दूसरा दिया जाए तो क्यों नहीं बनेगा वह जो गौर से देखेगा उसका तो बनना चाहिए ठीक है और बनेगा भी बह प्रयोजन के लिए वस्तु रखा जाता उसमें क्या होगा चतुर्ति भीवक्ति लगेगा जैसी यहाँ पर देखिए इदम स्वर्णम कुंडलाई कुंडलाई अस्ति यहाँ स्वर्ण के लिए किसके लिए कुंडल के लिए सोना है नाक के लिए भी हो सकता है मांग के लिए भी हो सकता है लेकिन यह क्या है कुंडल के लिए ठीक है तो जिस प्रयोजन के लिए उसमें चतुर्ति भीवक्ति लगए तो कुंडल में क्या हो गया है चतुर्ति भीवक्ति के कार्ण यहां पे कुंडल से कुंडल आई हो गया है आगे 20 नमर में आप यहां पे देखिए 20 नम खेलने जा रहा है, फ्षेल में लग गया, चतुरति विवक्ति, खेल का होता है, संस्गर्ट में क्रिड, और क्रिड में जब चतुरति विवक्ति लगेगा, तो क्रिडणाई हो जाएगा, ठिक है, तो सह कृणाई गच्छति, और उसी परकार से देखे, एक और उधरन यहां निस्चित बस्तु से जब कोई चीज अलग होती है तो उस निस्चित बस्तु में पंचमी विवक्ति लगाई जाती है जैसे ब्रिक्च से पत्ता गिरता है तो ब्रिक्च क्या है एकतम निशीत वस्तु है और उसमें से क्या होड़ा है पत्ता अलग होड़ा है तो अलग होड़ा है तो अलग होने के भाव में जैसे कि पहले भी हमने आपको बता है कि उसमें प ब्रिक्षात पत्रानी पतंति यानि कि ब्रिक्षात पत्ते अलग होड़ें गिर रहें तो किसी भी निश्चीत चीज से अलग होने का भाव आएगा वहाँ पर क्या होगा पंचमी वक्ति लगाया जाएगा और 22 नमर में भी आपादाने पंचमी है ठीक है कि अलग होने के बुष्ट में हो गया यहां पर पंच मी विवक्ति राम से रामात तो बुष्ट से बृक्षात, अब देखें, तविस नमर में यहां पर है कि हम भित्रार्था नाम भई हेतु, यहां पर लिखा गया है कि भई वाचक तथा रख्षा वाचक सब्दों में अर्थात जिस से स्टमी वियाख्ठाए वियाख्ण हुए जैसे राम से रामात हो जाता तो सह व्याकरन रक्षती वह वाग से रक्षा कर रहा है आगे देखे 24 में है आख्या तोप योग है ठीक है नियम प्रुबक जिससे पाठ पढ़ा जाए तो पढ़ाने वाले सब्दों में क्या होता है विवक्त पंचमी विवक्ति लगाए जाता है ठीक है तो यहां पर देख किसँ से पर रामत संस्कीर्त पढ़ताਹ है संस्कीर्थ यहां इपर रहता है किhen दो कि क्या करते हैं और यहां से संस्कीर्थन को न्युकृबक यह स्कति करते हैं कीन होघाता संस्कीर्थ्तम पठथे थीच है आगे देखें 25 में थे प्रहुवा प्रभावा जहां से कोई उत्रों इध्रों शार्टि में Sylatuj लगान कीन बार्वा जाती है ज्सेरा घंग भाले से अweekर हीमाले से निकलना निकलना थ कै तो खाल। बहुत सारे आप गलें के लिए देखना है तो आपको एक है कि हम आपको निअम बताने का प्रियास कर रहे है कि इस परकार से क्या होता है, इस कारण से यहां पर हमाले से हमाले यात हो गया है तो जब आप नियम जान लेते हैं तो नियम जानने के वाद आप क्या करेंगे कहीं से भी आप देखेंगे उधारण तो आपको पता चलेगा बहुत ज्यादा टेंसर नहीं होगा ठीक है अब देखें 26 नमर में यहाँ पे 26 में है कि सस्टी चानादर है क्या होता है सस्टी चानादर है यानि कि जिसका अनादर करके कोई काम किया जाए उसमें सस्टी या सप्त्मी विवक्ति लगाई जाती जैसे देखिए रूदता पुत्र से पिता वनम गत्वान रोते हुए वालक को छोड़ करके और पिता क्या हुए वन चले गए तो यहां पे वालक का अनादर किया गया जी वालक रोड़ हाथा उसको छोड़ के पिता क्या कर दिये वन चले गए तो वालक का अनादर होगा उसमें सप्त्मी विवक्ति या सस्टी विवक्ति लगेगा तो पुत्र में क्या हुआ यहां पे सस्टी विवक्ति लग गया तो पुत्र से हो गया चुकि सपति बिखति में क wusत कर पटर्ण वन tailा जाता फार ये दिया इसको भी आप देख लेंगे ठीक ओग नमर में देखिए 37 में यहाँ पे है कि यतस्च निर्धार नम कि जब किसी समुह से किसी को स्रेष्ट बताया जाए ठीक है कोई समुह है उसमें से किसी एक को स्रेष्ट आपको बताना है ठीक है तो उस समुह वाचक सब्दों में सश्टी या सप्टि मी विवक्ति लगाई जा कभी नाम काली दासस रिष्ट कभियों में काली दासस रिष्ट है तो कभी क्या हो सम्हु बाचक सब्द है तो कभी से यहां पर कभी नाम हो गया जैसे राम से क्या हो जाता था राम नाम हो जाता था तो कभी से कभी नाम हो जाएगा और काली दासस रिष्ट कभी नाम हो जाता कभियों में काली दास्रेश्ट है को अगके यहां पे देखिए एक और उदारन देकर के आपको बताने का प्रयास कि आ चैसा पुलाइबियाब यह इसमे तो कभी नाम हुआ था शस्ट भीवक्ति के रूप से और यहां पर चैसी को कभी कविशू कालिदासा स्रेस्ट ये सिर्फ परकार नाम आपको कुछ और भी दिया जा सकता है यह आपको वहां पर दे जाए कि बालकों में रामस्रेस्ट थीक है तो दोनों परकार में आपका सही माना जाएगा 28 नमर में देखे, फिलाल 28 में यहाँ पर है भावे सब्तमी, ठीक है, किसी किरिया के काल से दूसरे किरिया के काल का ग्यान हो, तो उस पुर्व कालिक किरिया तथा उसके करता में सब्तमी भी वक्ति लगाई जाती है, यहाँ पर जब आप देखेंगे उदाहरं से तो आपको इस थोरा सब जैदा समझाएगा, यहाँ पर देखेंगे, अस्तम गते सूर्ज है, सह गिरहम और गत्स, ठीक है, सूर्ज के अस्त होते ही वह घर चला गया, तो इसमें आपको देखेंगे, नजर आड़ होगा कि एक काल है, जिसमें सूर्ज अस्त होने का बात हो रहा है, और किरिया के काल में दोसरी किरिया के काल का ज्यान हो उस पुर्वकालिक किरिया तथा उसके करता में सप्विवक्ति लगाए जाते तो पुर्वकालिक किरिया क्या है पुर्वकालिक किरिया क्या है सूर्ज का अस्तंगत मतलब होगा कि अस्त हो जाना सूर्ज का ठीक है तो अस्त गत्यशूर्ज शूज्य सह गिरहम अगच्छत वहीं पे देखे दूसरा भी यहाँ पे दिया गया है कि उदीटे सुर्ज उधीत मतलब उगना फिक है उगते हुए सुर्ज कोगते मतलब कमलानेी निकसंति सुर्ज के उगते ही स्रोबड होता है तो उधीत से क्या हो जाता है उदीते सब्त्मिवक्ति के कारण और सुर्ज से सुर्य भी हो जाता है सब्त्मिवक्ति के कारण तो इस परकार का जो रहेगा तो उसमें पुर्वकालिक किरिया जो रहेगा उसमें सब्त्मिवक्ति लगाएंगे ठीक है अब देखिए अब यहां पर हमने क् कि थोड़ा सा प्रैक्टिस के लिए यहां पे दिये दिया है ताकि क्या करेंगे आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो जितना भी अभी तक हमने पढ़ा है सब का यहां पर आपको यूज दीख जाएगा ठीक है देखिए जिसे कभियों में काली दासरेष्ट है अभी जस्ट पहले स्रेष्ट अस्ति अभी देंगे तो फिर ठरीक है अब दिखेए दो नर्मर में कि तुम घर जाओ और पढ़ा अज़ा नहीं भाला है दिसरा है कि तलाव्म आक उ एक्ट रहे एक्जाम में कि अप इस रोबर में एक बालक टरता aber देखेने मंदिर में एक लड़की पूजा करती है म latt 또 मędिर में में के लीए यहां पर क्या होग इस अप्रीयोग देखेंगे वहां पर हमने आपको एकदम असपस क्रूप से एक टेवल बना करके दे दिया है साथी में उसमें पर्तेक भीभक्ति के नीचे में उसका कारेक्चिन के साथ क्या किया पर्योग करके लिख दिये हैं ताकि आपको इन सभी चीजों में थुरा सा क्या हो सोलियत हो आ नोबर में देखेंगे तो यह पर देखिया आप कि पत्ये गिरते हैं तो यह तो उन लोंग इससे पहले भी देख चुके हैं आप देखे को ही संस्किर्ट के टैप से लिखत हो ठीक है कोई दिकत ने होगा आपको इसे माला का मालाम हो गया गुथती का गुथती का गुथती हो गया क्या हो यहां पर कोई भारी है जी नहीं है ना तो चत्वरह बाली का मालाम गुथती और सबसे लास्ट आज का जो है कि स्याम मुझ् पढ़ता जाने के स्याम मत पढ़ती हूं तो इसी के साथ आपका वीडियो समाप्त होता है और आप यहां पे देख़ड़ होंगे कि इस परकार का जो भी यहां पे अनुबाद करने के लिए दिया गया है इसी परकार का आपके एक्जाम में भी पूछा जाता है तो मेन रूप मतल्ब से हमारा जाना यह है कि अनुबाद बनाने के लिए जो भी हत्यार आपको चाहिए हमारे अनुशार आपको पूड़ा क्या किया गया है बस अब आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना है वो आप अपने गाइड में जो भी आपके पास गाइड होंगे उसमें इनुदी अन झाल झाल